sportboye के editor in chief Vicky Lalwani को kapil sharma ने फोन पर बेहद ही गंदी गंदी गालियां दी। vicky ने kapil sharma के नए show के बारे में इससे पहले लिखा था जो कि शूटिंग कैंसिल होने की खबर थी। साथ ही उनकी फिल्म फिरंगी को बुरा बताया था जो वाकई में बुरी थी, ऐसा sportboye में लिखा गया था। लेकिन kapil को ये बातें रास नहीं आईं और उन्होंने पहले तो ट्विटर पर कई गंदे गंदे tweet किए और उसके बाद vicky को फोन कर गंदी गंदी गालियां भी दी। kapil sharma ने पिछले दिनों एक न्यूज वेब पोर्टल के एडिटर vicky lalwani और मैनेजर प्रीति नीति के खिलाफ शिकायत दर्ज करवाई है। kapil की शिकायत में कहा गया है कि प्रीति नीति और vicky lalwani की वजह से उनका हैरेसमेंट हो रहा है। kapil की ओर से यह शिकायत हाईकोर्ट के वकील तनवीर निजाम ने की है। शिकायत में यह भी लिखा हुआ है कि वेबसाइट की नकारात्मक खबरें बढ़ती ही जा रही हैं। इनका असर kapil के मानसिक स्वास्थ्य पर पड़ रहा है, क्योंकि इन झूठी खबरों में उनके करियर, मंगेतर और रिलेशनशिप के बारे में भी छापा गया है। kapil ने vicky lalwani को उनके अपमानजनक लेखों के लिए कानूनी नोटिस भेजा है। kapil के वकील तनवीर निजाम ने कानूनी नोटिस भेजे जाने की पुष्टि की है। इस नोटिस में kapil sharma ने नोटिस मिलने के सात दिन के अंदर सार्वजनिक तौर पर बिना शर्त माफी मांगने की मांग की है। उन्होंने पब्लिकेशन से अपने खिलाफ अपमानजनक, निंदात्मक बयानों, खबरों, साक्षात्कारों का प्रसारण न करने का आग्रह किया है। साथ ही सोशल मीडिया से सभी अपमानजनक लेखों को हटाने को कहा है। उन्होंने छवि खराब करने के लिए एक सौ करोड़ हर्जाना भी मांगा है। इस पर kapil के वकील तनवीर ने कहा, vicky lalwani पर लिखे लेखों में जानबूझकर मेरे मुवक्किल को बदनाम किया गया। अगर अपनी kapil sharma और vicky lalwani की कॉल रिकॉर्डिंग सुनी होगी तो ध्यान दीजिएगा, जब kapil sharma vicky lalwani को गालियां दे रहा है तो वो बहुत होशियारी से बीच में kapil sharma को बोलता है कि kapil sharma को अंग्रेजी बोलना भी नहीं आता है। वो जानता था कि ये बोलने से kapil और गुस्सा हो जाएगा और गालियां देगा, क्योंकि vicky lalwani पहले से ही सब कुछ रिकॉर्ड कर रहा था और वो kapil से जो भी बात कर रहा था वो बेहद सोच समझ कर बोल रहा था। किसी को बदनाम कर अपना करियर बनाना गलत है। इस घटना के बाद जो vicky lalwani को नहीं जानते थे वे भी जानने लगे। क्या आपको लगता है kapil sharma का साथ गलत हो रहा है? कृपया टिप्पणी करें।